नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे कार्य बात करें दोस्तों, बिहार पुलिस की नई भर्ती आ चुकी है। आपको आपको बता दें दोस्तों, बिहार यहाँ पे अग्निशमन सेवा में आपके 2380 अग्निक के यहाँ पे फायरमैन सिपाही के पद हैं, जिसकी दोस्तों बात करें अग्निक सिपाही की कोटि में आपको ट्वेल्थ पास एलिजिबिलिटी के साथ वेतमान की बात करें तो लेवल थ्री की रहने वाली है। आइए चलते हैं सीधे इसके official notification की तरफ। आप दोस्तों जाके सी एस बी सी के official वेबसाइट पे फायरमैन के जो कैटेगरी है उसमें जाके डाउन कर सकते हैं। विज्ञापन संख्या की बात करें तो आवेदन संख्या, आवेदन पत्र आप 25/3/2021 तक इसको कर सकते हैं। विज्ञापन संख्या 1/2021। यहाँ पे बात करें तो बिहार अग्निशमन सेवा में अग्निक सिपाही के कोटि के पद में वेतमान की बात करें तो लेवल थ्री है, इक्कीस हज़ार सात सौ जो शुरुआत है, तेईस सौ अस्सी यहाँ पे पद है जिसमें मेल फीमेल दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। आइए दोस्तों इसके देख लेते हैं क्या इसकी रहती है एलिजिबिलिटी। और आपको बात करें इसकी एलिजिबिलिटी की तो आपको टेन प्लस टू जैसे कि सिपाही पद की रहती है। और साथ साथ दोस्तों आपके जो आपके क्वेश्चन है आपके यहाँ पे मैट्रिक के आधार पे ही रहेंगे। और एज लिमिट की बात करें तो अनारक्षित कोटि पुरुष और महिला के 18 से 25 साल, ये पिछड़ा वर्ग के लिए 27 साल और 28 साल यहाँ इस तरीके से अनुसूचित जनजाति के लिए दिया हुआ। मापदंड की दोस्तों बात करें तो जैसा कि बिहार पुलिस में ही रहता है आपकी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और साथ साथ अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए पुरुषों के लिए 160 और साथ ही साथ यहाँ पे सभी वर्गों के महिलाओं के लिए 155 वर्ष। अब दोस्तों बात करें सीना उना जो सब सब चीज़ आपको बिहार पुलिस का ही है। और साथ साथ इसमें चयन नियुक्ति का प्रक्रिया किस प्रकार से होगा तो प्रथम आपकी परीक्षा लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद आपको लिखित परीक्षा सौ अंकों का होगा जिसमें आपको बता दें ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद दोस्तों इसका सभी का सिलेबस दिया हुआ है, लिखित परीक्षा में 30 मार्क्स इसका कट ऑफ निकलेगा। उसके बाद आपका शारीरिक दक्षता होगा जो कि दोस्तों बात करें तो आपकी यहाँ पे 100 नंबर की होगी, जिसमें दौड़ आपके 50 मार्क्स का, जैसा ही आपको बिहार पुलिस में होता है उसी तरीके के सब चीज़ यहाँ पे गोला फेंक और सभी चीज़ आपका इसी के आधार पर आपका मेरिट लिस्ट बनेगा। मेधा सूची जो है आपकी मेधा सूची शारीरिक दक्षता की परीक्षा के अधीन यहाँ पे बनेगा। तो ये दोस्तों बहुत ही अच्छी कैटेगरी है। आपको बता दें कौन कौन से वर्ग में कितनी वैकेंसीज है। महिलाओं की बात करें तो तेईस सौ अस्सी में यहाँ पे आठ सौ तिरानवे महिलाओं के लिए पद रिक्त है। साथ साथ पुरुषों की बात करें तो चौदह सौ सतासी है। इसी तरह यहाँ पे सभी कोटि के आरक्षण यहाँ पे दिया हुआ कितनी वैकेंसीज है आप जा, जाके देख लें, नीचे इसका दे दे रहा हूँ लिंक। और साथ साथ दोस्तों यही आपकी वैकेंसीज है। कट ऑफ की बात करें तो एक अगस्त 2020 को आपका एज होगा, तो 18 से 25 साल जैसा कि जनरल कैटेगरी का है तो 1 अगस्त 2020 तक आपका यहाँ पे एज रखा गया है। तो ये दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट थी। और बात करें साढ़े चार सौ रुपये इसके लगने वाले हैं और साथ साथ S C S T category के लिए एक सौ बारह रुपये यहाँ पे दिया गया है। और जिसका आवेदन दोस्तों आप आवेदन कर सकते हैं 25 तारीख तक, 25 मार्च तक इसका आवेदन आप कर सकते हैं ऑनलाइन सी एस बी सी के वेबसाइट पर जाके। तो ये दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट देनी थी और अपडेट पाते रहने के लिए वीडियो को लाइक करें। बाकी दोस्तों आपका कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट जरूर करें, आपके यहाँ पे कमेंट, सभी का कमेंट का जवाब देने की कोशिश करेंगे। साथ साथ हमें आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं सभी अपडेट पाने के लिए। तो यही दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट थी। जैसे कि दोस्तों ये जो वैकेंसीज है मैंने पहले ही बताया था कि वैकेंसीज आपको रद्द कर दी गई थी पहले और दोबारा वैकेंसीज आने वाली है, इसका भी अपडेट मैंने आपको दिया था अपने चैनल के माध्यम से पहले ही। तो ये आ चुकी है, आप जाके आवेदन करें और अच्छे से तैयारी करो। अब और फिर अपने चैनल पे आएगा क्या सिलेबस रहती है और किस तरीके से आपका एग्जाम पैटर्न। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर से एक नई अपडेट के साथ।